हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट के बारे में, जिसका नाम है एकालिफा प्लांट। इसे और भी कई नामों से जाना जाता है, जैसे कॉपर लीफ प्लांट या फिर कर्ली लीफ प्लांट। ये प्लांट काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसकी जो पत्तियों में वेरिएशन होता है उसके कारण इसकी खूबसूरती काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और ये प्लांट काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट भी है। ये प्लांट बिल्कुल कम केयर में भी काफ़ी अच्छे से चल जाता है। ये प्लांट कई सारी वैरायटियों में आता है। इसकी बहुत सारी वैरायटियां हैं। मेरे पास इसकी दो वैरायटी हैं, एक ये और दूसरी ये वाली। इस प्लांट को मैंने लगाया हुआ है 10 इंच के पॉट पे। आप इसे छोटे बड़े किसी भी पॉट पे लगा सकते हैं, लेकिन अगर 8 इंच से बड़ा पॉट हो तो प्लांट उसमें बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। इस प्लांट की केयर की बात करें तो ये काफ़ी कम केयर में चलने वाला प्लांट है। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी सनलाइट की। वैसे तो ये प्लांट सेमी शेड में और फुल सनलाइट में दोनों जगह अच्छे से चल जाता है, लेकिन अगर हम इसे 3 से 4 घंटे की सनलाइट दें तो इस प्लांट की पत्तियों में बहुत ही अच्छा वेरिएशन आता है। और अगर हम इसे ऐसी जगह पर रख दें जहाँ पे बिल्कुल सनलाइट नहीं आती हो, सिर्फ रोशनी आती हो सूरज की, तो उस जगह पे इसकी जो सारी लीव्स हैं बिल्कुल ग्रीन सी हो जाती हैं। अगर इसकी पत्तियों में अच्छा सा वेरिएशन चाहिए तो इसे 3 से 4 घंटे की सनलाइट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे इस प्लांट में वेरिएशन थोड़ा सा कम आया हुआ है क्योंकि इसे सिर्फ अभी 1 से 2 घंटे की सनलाइट मिलती है। अभी कुछ सन टाइम बाद मैं इसे विंटर में फुल सनलाइट में रखूँगी तो इसकी पत्तियों का जो कलर है बिल्कुल चेंज हो जाएगा। जिन प्लांटों की पत्तियों में हल्का सा वेरिएशन आता है उन प्लांटों को 3 से 4 घंटे की सनलाइट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। जब हम उन्हें 3 से 4 घंटे की सनलाइट में रखते हैं तभी उनकी पत्तियों में वेरिएशन आ पाता है। सनलाइट के बाद हम बात करेंगे इस प्लांट की सॉइल के बारे में। वैसे तो ये प्लांट किसी भी सॉइल में अच्छे से ग्रो कर जाता है, लेकिन अगर हम इसे जब पॉट पे लगाते हैं तो वेल ड्रेन्ड मिट्टी में लगाएं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा ग्रो करेगा। वाटरिंग की बात करें तो इस प्लांट को मॉइस्ट मिट्टी काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। समर सीजन में हमें इसे डेली पानी देना होता है और विंटर सीजन में अगर हम इसे एक दिन छोड़ के भी पानी दें तो ये काफ़ी अच्छे से ग्रो करते हैं। इस प्लांट में कोई फ्लावर नहीं आते हैं, लेकिन इसमें इस तरह की कुछ स्टिक्स से निकलते रहती हैं। ये देखिए, ये फ्लावर तो होता नहीं है पर इस तरह की स्टिकें इसमें से निकलती हैं। जो ये इसमें से ये स्टिक से निकलती हैं, मैं इनको डेली जब भी ये आती हैं तो मैं इन्हें तोड़ देती हूँ। इनको तोड़ने से इस प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। अगर इसमें से ये जो स्टिक हैं बहुत सारी बन जाती हैं तो इस प्लांट की ग्रोथ थोड़ा सा रुक जाती है, तो इसलिए इन्हें तोड़ना ही ज़्यादा अच्छा रहता है।
इस प्लांट में इंसेक्ट लगने की बात करें तो इस प्लांट में कभी-कभी मिलीबग्स लग जाती हैं। जो इसकी ये कर्ली लीफ होती हैं, इसके बीच में वे छिपी रहती हैं। तो आप जब भी इस प्लांट को देखें तो कभी-कभी इसकी जो ये कर्ली लीफ होती हैं, इसके बीच में चेक कर लें, अगर मिलीबग हो तो उन्हें हटा दें, या फिर आप 20 से 25 दिन में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे या फिर किसी भी लिक्विड सोप का स्प्रे कर सकते हैं। इस प्लांट के लिए उतना ही काफ़ी रहता है और किसी भी प्रकार की इसमें कोई वैसे समस्या आती नहीं है। प्रोपोगेशन की बात करें तो ये प्लांट काफ़ी आसानी से कटिंग से ग्रो कर जाता है। इस प्लांट की कटिंग हम लगा सकते हैं फरवरी में या फिर बरसात के सीजन में, और जब भी कटिंग लगाएं तो थोड़ा सा मैच्योर सी कटिंग लें, तभी वो आसानी से लगेगी। विंटर सीजन में थोड़ा सा इस प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है और समर सीजन आते ही ये काफ़ी अच्छे से बढ़ने लगता है। वैसे ये प्लांट काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट है, आसानी से ये प्लांट ख़राब नहीं होता है। एकालिफा एक permanentplant है, आप इसे एक बार लगाएं और ये काफ़ी लंबे टाइम तक आपके गार्डन में बना रहेगा। तो आप भी इस प्लांट को अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट है और इसकी केयर भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।